हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल RK_news_update पर आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत दिनों से अफवाह उड़ रही थी कि बुढ़ापा पेंशन, विधवा पेंशन और विकलांग पेंशन वालों को फैमिली आईडी बनवाकर वो ऑफिस में जमा करवानी होगी, वरना उनकी पेंशन है वो जो टूट जाएगी। लेकिन ये अब सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि ऐसा कुछ नहीं होगा। यही न्यूज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो आपको बता देते हैं, जो पेंशन लाभपात्र अपडेट करा लें अपना परिवार पहचान पत्र, फैमिली आईडी कार्यालय में जमा कराने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। जो आपको फैमिली आईडी है वो बनवानी है, सिर्फ उसको अपडेट करवा लेना है सीएससी सेंटर के माध्यम से या कहीं भी सरल केंद्र के माध्यम से आपको वो अपडेट करवानी है। और उसके बाद आपको किसी भी कार्यालय में इसको जमा कराने की आवश्यकता नहीं होगी। फैमिली आईडी अपने आप ही पेंशन आईडी से लिंक हो जाएगी, ये सरकार का कहना है। तो आपको बता दें, जो अफवाहें हैं उनसे बच के रहें। विधवा पेंशन, बुढ़ापा पेंशन और विकलांग पेंशन के जो अभ्यर्थी हैं, जो कैंडिडेट ये पेंशन ले रहे हैं, उनको किसी भी प्रकार की समस्या लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप फैमिली आईडी बनवाने पर ध्यान रखें, अपना फैमिली आईडी ज़रूर बनवा लें और उसको किसी भी कार्यालय में जमा कराने की ज़रूरत नहीं है। इसके बारे में आगे आपको बताते हैं। हिसार डिस्ट्रिक्ट की बात है, वहाँ अब तक पैंतीस हज़ार ने परिवार पहचान पत्र नहीं बनवाए हैं और पंद्रह दिन के अंदर ही आपको अपडेट कराने होंगे। अन्य ज़िलों में भी यही हाल है, फैमिली आईडी नहीं बनवाई है लोगों ने, तो फैमिली आईडी ज़रूर बनवा लें, क्योंकि फैमिली आईडी के बगैर अब आप पेंशन है जो आपकी वो रुक सकती है। जो आपका फैमिली आईडी अगर आप नहीं बनवाओगे तो आप मेरी फसल मेरा ब्यौरा इसके अंदर भी रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पा रहे हैं। और जो पढ़ाई करने वाले बच्चे हैं वो भी वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो शुरू किया सरकार ने उसके अंदर भी रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। सभी जगह फैमिली आईडी बहुत अनिवार्य कर दी गई है। साथ ही विभाग ने स्पष्ट किया है कि लाभपात्रों को अपनी फैमिली आईडी समाज कल्याण विभाग में जमा करवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब ये आईडी बनाई जाएगी तब यह अपने आप ही पेंशन आईडी के साथ लिंक हो जाएगी। जिला समाज कल्याण अधिकारी डॉक्टर दलबीर सिंह सैनी ने बताया है कि पहले यह फैमिली आईडी बनवाकर विभाग के कार्यालय में जमा करवाने के निर्देश दिए गए थे, लेकिन अब विभाग ने स्पष्ट किया है कि फैमिली आईडी बनवाने के बाद यह अपने आप ही आईडी पेंशन आईडी से लिंक हो जाएगी। सरकार ने ऐसा पेंशन लाभपात्रों की सुविधा के लिए किया है ताकि उनसे समय व धन की बचत हो और अनावश्यक परेशानी भी न हो। लाभपात्रों को अपनी फैमिली आईडी पंद्रह दिन के अंदर अंदर अपडेट करवानी होगी। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार और विभाग के मुख्यालय की ओर से लिए गए निर्णय के तहत अब हर तरह की पेंशन प्राप्त करने के लिए परिवार पहचान पत्र बनवाना अनिवार्य होगा। इसके बिना किसी तरह की पेंशन प्राप्त नहीं की जा सकती। पहले से पेंशन प्राप्त कर रहे विभिन्न श्रेणियों के लाभपात्रों के लिए परिवार पहचान पत्र बनवाना अनिवार्य किया गया है।
डॉक्टर दलबीर सिंह सैनी ने बताया है कि परिवार पहचान पत्र बनने से गलत दस्तावेज देकर पेंशन व अन्य सुविधाएं प्राप्त करने वालों पर अंकुश लगाने में मदद मिलेगी। हालांकि हर एक श्रेणी का लाभपात्र ऐसा नहीं करता। जो लोग दस्तावेजों से छेड़छाड़ करके तथा तथ्य छुपाकर पेंशन प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो सरकारी सेवा में सेवानिवृत्त हो चुके हैं और उनकी सालाना आय दो लाख रुपए से अधिक बनती है, लेकिन या तो वे खुद हैं या फिर उनकी पत्नी तथ्य छिपाकर पेंशन प्राप्त कर रहे हैं। बहुत से ऐसे ऐसे लोग हैं जो परिवार पहचान पत्र योजना लागू होने के बाद अपनी गलत पेंशन कटवाई भी है, लेकिन ऐसा कुछ ऐसा ऐसे लोग हैं जो अपनी जो अभी भी गलत तरीके से पेंशन प्राप्त कर रहे हैं। ऐसे लोगों की जांच चल रही है और पूरे तथ्य जुटाकर ऐसे लोगों पर न केवल कार्रवाई की जाएगी बल्कि उनसे पेंशन की रिकवरी भी की जाएगी। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल के निर्देशों पर विभाग के उच्च अधिकारियों ने परिवार पहचान पत्र बनाने व उन्हें इन्हें योजना के साथ लागू करने में तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। तो दोस्तों ये रहेगा नया अपडेट। इसके अंदर आपको फैमिली आईडी बनवा लेनी है और उसको कहीं भी जमा करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। बहुत दिनों से ये अफवाह चल रही थी कि फैमिली आईडी बनवाने के बाद फैमिली आईडी को जो पेंशन कार्यालय है उसके अंदर जमा करवाना होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही खबरें हम आप तक पहुँचाते रहें। धन्यवाद दोस्तों।